जमू कश्मीर के पूर्वर राज्यपाल सत्यपाल मलिक ने बुदवार को पुलवामा आतंकी हमले की सुप्रीम कोट की निगरानी में जाज की मांग की है। पुलवामा आतंकी हमले की सुप्रीम कोट की निगरानी में जाज की मांग करता हूँ जिसमें हमारे 40 जवान शहीद हो गए। अब तक प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी और उनकी सरकार ने इस तराज़दी पर चुप्पी साध रखी है और गंभीर खामियों को स्विकार करने में बिफल रहे हैं। सत्यपाल मलिक ने कहा कि मोदी ने पुलवामा हमले के बारे में इस साल अप्रेल में उठाए गए गंभीर सवालों का जवाब भी नहीं दिया। मैं फिर से कह रहा हूँ कि संबावित आतंकी हमले की खुफिया रिपोर्टों के बावजूद सरकार ने CRPF जवानों को यात्रा के लिए विमान उपलब्द नहीं कराये थे। अगर विमान उपलब्द कराया गया होता तो हमारे जवान शहीद नहीं होते। सत्यपाल मलिक ने संसनी खेज दावा किया था। उन्होंने कहा था कि जब उन्होंने जम्मु कश्मीर के ततकालिन जबावों का जबाब दिया है। The Telegraph Online की रिपोर्ट कहती है कि सत्यपाल मलिक के आरोपों के बाद CBI ने केंदर शासित प्रदेश, जम्मु और कश्मीर में एक कथित स्वास्त बीमाग होटाले के संबंद में पूछताश करने के लिए उन्हें समन जारी किया था। कोट में कहा गया है कि दिल्ली में बुद्वार को पूर्वराजयपाल सत्यपाल मलिक ने कहा कि पिये मोधी ने लोकसवा चुनाफ के पहले 40 TRPF जवानों की हुई हत्या और बाला कोट में भारती वायुसेना की हमले का राजनीती करण किया था और यहां तक कि पहली बार मत किन मोधी सरकार जवाब देही तै करने में बिफल रही है चुनाफ जीतना उनकी एक मात्र प्राक मिकता है इस देश के लोगों को सतर्क रहने की जरूरत है कि इस बार भी संसदिये चुनावों से पहले इसी तरह के हमले हो सकते हैं पुलवामा हमला 2019 के लोकसवा चुनाव स से आठ हफते पहले हुआ था इसके बाद 26 फरवरी 2019 को भारतिय वायुसेना ने पाकिस्तान के वाला कोट में एयर स्ट्राइक की थी इस रिपोर्ट में कहा गया है कि दिल्ली में पुद्वार को पूर्व राजपाल सत्यपाल मलिक ने कहा कि पीम मोधी ने लोकसवा चुना को अंजाम देने वाले बहादुर सेनिकों को समर्पित करने के लिए कहा था उन्होंने कहा कि तब से चार साल से अधिक का समय हो गया है लेकिन मोधी सरकार जवाव दे ही तै करने में बिफल रही है चुनाब जीतना उनकी एक मात्र प्रात मिकता है इस देश के लोगों को सत करने की जरूरत है कि इस बार भी संसिदिये चुनावों से पहले इसी तरह के हमले हो सकते हैं ड़ टेलिग्राफ ऑनलाइन की रिपोर्ट बताती है कि 14 फरवरी 2019 को पुलवामा नरसंगहार में 40 ती आरपीफ जवान शहीद हो गए थे अधिकारियों ने कहा था कि बिस फोट मलिक के साथ मौजूद बिस फ के पुर्व अत्रिक्त महाने देशक संजीव के सूद ने कहा कि उस घटना को लेकर कई प्रशन अनुत्तरित रह गए हैं मलिक की बात को दोहराते हुए उन्हों ने पूछा कि सी आरपीफ जवानों को मांग और कई खूफिया एजन्सियों द सुरक्षा निगरानी की मौजूदगी के बावजूद आरडी एक सहित तीन सो किलोग्राम से अधिक वजन वाले विस्पोटक देश के सबसे सुरक्षित राजमार्ग तक कैसे पहुंच गए यह सवाल हैं जो की बने हुए हैं उन्होंने कहा कि देश और लोगों को पीम चले